जशपुर पुलिस अधीक्षक शशि मोहन सिंह द्वारा मवेशी तस्करों के विरुद्ध विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत पुलिस द्वारा निरंतर पशु तस्करों के विरुद्ध कार्रवाई करते हुए चंद माह में ही 200 से ऊपर मवेशियों को जब्त किया है एवं पुराने प्रकरणों के फरार आरोपियों को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेजा जा रहा है। दो दिन पूर्व रात्रि में पुलिस अधीक्षक जशपुर शशि मोहन सिंह को मुखबिर से सूचना मिली कि पशु तस्करी का कुख्यात सरगना साई टांगर टोली निवासी जसीम शाह निवासी मवेशी लेकर लोरो घाटी जंगल से होकर झारखंड प्रांत की ओर जाने वाला है। इस सूचना पर पुलिस अधीक्षक द्वारा तत्काल एसडीओपी जशपुर चंद्रशेखर परमा एवं थाना प्रभारी दुलदुला निरीक्षक कृष्ण कुमार साहू के नेतृत्व में भारी पुलिस बल के साथ अलग अलग टीम गठित कर नाकाबंदी एवं दबिश देने की कार्रवाई हेतु रवाना किया गया। इस दौरान लोरो घाटी जंगल में मवेशी तस्कर मवेशियों को खेदते हुए लेकर आ रहे थे। पुलिस द्वारा चारों तरफ से तगड़ी घेराबंदी कर कुल छह आरोपियों को अभिरक्षा में लेकर उनसे कुल 22 नग मवेशियों को जब्त किया गया।
जशपुर पुलिस का पशु तस्करी के खिलाफ जो अभियान चल रहा है, उसी की कड़ी में कल लोरो दफा गाँव थाना दुलदुला क्षेत्र के अंतर्गत वहाँ के जंगल में पता चला कि कुछ लोग पशु तस्करी के लिए पशुओं को ला के पहले से रखे हुए हैं और रात के अंधेरे में उन पशुओं को पार करने का एक प्लानिंग था। पुलिस को इस मुखबिर से सूचना मिली थी। वहाँ पे हम लोगों ने एक पुलिस की टीम को भेजा। काफ़ी मशक्क़त के बाद 22 की संख्या में मवेशियों को वहाँ पर बरामद किया गया और छः आरोपी, जिसमें एक जसीम शाह नामक साई टांगर टोली का सरगना है, जो लगातार इस क्षेत्र में पशु तस्करी में सक्रिय था, उसके साथ अन्य और पाँच आरोपी, इन्हें पुलिस ने गिरफ्तार किया है और इनके इनके खिलाफ chattisgarh कृषक पशु परिरक्षण अधिनियम के विभिन्न धाराओं के तहत मामला पंजीबद्ध कर इन्हें न्यायिक रिमांड पर जेल भेजा जा रहा है।